हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel GK knowledge point में। तो दोस्तों आज मैं आपके सामने कुछ ऐसे क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो अपनी आपके एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को को अंत तक देखते रहिए और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी जानकारी आपको हम आगे तक भी देते रहें। तो दोस्तों पढ़ते हैं पहले सवाल की तरफ। केंद्रीय अंग्रेजी एवं विदेशी भाषा संस्थान कहाँ है? तो आपके ऑप्शन है A Hyderabad, option B Mumbai, option C Bangalore या फिर ऑप्शन डी नई दिल्ली। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए हैदराबाद। तो पढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो आपके ऑप्शन है A Pantnagar, option B Dehradun, option C Lucknow या फिर ऑप्शन डी इज्जतनगर। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी इज्जतनगर। तो पढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। भारतीय खनन खनन विद्यालय कहाँ स्थित है? तो आपके ऑप्शन है A Ranchi, option B Dhanbad, option C Jamshedpur या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही उत्तर है जो वो हो जाएगा ऑप्शन बी धनबाद। तो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। फो, फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ है? तो आपका ऑप्शन है A Agra, option B New Delhi, option C Mumbai या फिर ऑप्शन डी कोलकाता। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी कोलकाता। तो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो आपके ऑप्शन है A Rabindranath Tagore, option B Raja Ram Mohan Roy, option C Bankim Chandra Chatterjee, option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए रविंद्रनाथ टैगोर। तो पढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सिलेंडर आयोग कब नियुक्त किया? तो आपके ऑप्शन है ए 1911 में, बी 1917 में, सी 1920 में या फिर डी 1922 में। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 1917 में। तो पढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। मुगल काल में किस भाषा को रेखांतक कहा गया है? तो दोस्तों आपके ऑप्शन है ए उर्दू, ऑप्शन बी अरबी, ऑप्शन सी तुर्की या फिर ऑप्शन डी फारसी। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए उर्दू। तो पढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। भारत की किस भाषा को इटालियन ऑफ द ईस्ट कहा जाता है? तो आपके ऑप्शन है A Tamil, option B Malayalam, option C Telugu या फिर ऑप्शन डी बंगला।
तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी तेलुगु। तो पढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। देश के एकमात्र किस राज्य की राजभाषा अंग्रेजी है? तो आपके ऑप्शन है A Nagaland, option B Sikkim, option C Manipur या फिर ऑप्शन डी मिजोरम। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए नागालैंड। तो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित देशों में से किसमें तमिल एक प्रमुख भाषा है? तो आपके ऑप्शन है A Myanmar, option B Mauritius, option C Singapore या फिर ऑप्शन डी इंडोनेशिया। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी सिंगापुर। तो दोस्तों ये थे कुछ सवाल। अगर आप इन सवालों का जवाब पहले से जानते थे तो हमें हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और दोस्तों ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी ही जानकारी हम अभी आपको आगे तक देते रहें। और दोस्तों अब बने रहिए हमारे साथ अगली वीडियो में, तब फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।